Hello everyone, welcome back to my channel cook with Rahat. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज मैं बनाने वाले हूँ ये आलू के टेस्टी से कटलेट, और ये कटलेट हम लच्छेदार बनाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। यहाँ देखिए मैंने ले लिए हैं आलू। आलूओं को हम पहले छील लेंगे, छील कर फिर हम इसे धोएंगे। धोने के बाद हम इसे कद्दूकस करेंगे, इसके लच्छे बनाएंगे। और ये जो कटलेट है ना, आप बनाकर इसे एक से दो दिन के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब भी नहीं होते हैं। और जब आपको फ्राई करना हो इसे निकालें, आप इसे फ्राई कर लें। सिर्फ एक से दो दिन के लिए, ज़्यादा दिन के लिए बिल्कुल नहीं चल पाएंगे ये, सिर्फ एक से दो दिन के लिए ही चलेंगे। यहाँ देखिए आलू मैंने छील कर धो लिए हैं। यहाँ मैंने दूसरी प्लेट ले ली है और ये ले लिया है कद्दूकस। अब ये जो बड़ी वाली साइड है ना, इससे जो लच्छे हैं हमारे अच्छे बनेंगे और लंबे लंबे भी बनेंगे। तो चाहे आप इस साइड से कर लें या इससे छोटा जो साइड आता है उससे भी कद्दूकस कर सकते हैं। यहाँ देखिए कितने अच्छे से जो लच्छे हैं, कितने बिखरे बिखरे, कितने लंबे लंबे बनकर तैयार हुए हैं। बस ये जो लच्छे हैं हम डायरेक्ट डाल देंगे पानी के अंदर, क्योंकि ये काले पड़ जाते हैं इस तरीके से। अगर आप इसे देर से पानी में डालेंगे तो इसे कद्दूकस करते रहें और पानी में ऐड कर दें। अब यहाँ देखिए मैंने पहले पानी से इसे धो लूँगी और दूसरा पानी भी मैंने ले लिया है। अब इसे अच्छे से निचोड़ कर हम इस साफ़ पानी में डाल देंगे और दो से तीन पानी में हम इसे अच्छे से धो लेंगे। जो इसका स्टार्च है ना, हम उसको निकाल देंगे। आलू का हमें स्टार्च बिल्कुल नहीं चाहिए, उससे क्या होगा, वो रह जाएगा तो हमारे जो कटलेट है ना वो थोड़े सॉफ्ट बनेंगे। तो देखिए यहाँ मैंने अच्छे से निकाल लिया है। अब इसमें डालेंगे हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और ये लच्छों पे अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसे बॉईल नहीं करना है, हम इसे हल्का सा सॉफ्ट करने के लिए क्या करेंगे, हम इसमें ऐड करेंगे गर्म पानी। यहाँ देखिए मैंने ये खोलता हुआ गर्म पानी ले लिया है। ये हम इस लच्छों के अंदर ऐड करेंगे और इसे हम एक से डेढ़ मिनट के लिए ऐसे ही ढक के छोड़ देंगे। हमें इन्हें गलाना नहीं है, सिर्फ हल्का सा सॉफ्ट करना है।
अब यहाँ देखिए हमने ले लिया है पनीर। मैंने यहाँ देखिए थोड़ा सा पनीर ले लिया है और पनीर को हम हाथ से अच्छे से तोड़ लेंगे। आप चाहे तो इसे कद्दूकस कर लें। मैं यहाँ पनीर ले रही हूँ इसमें कटलेट के अंदर स्टफिंग करने के लिए। आप चाहे तो बॉयल मटर ले लें, पॉपकॉर्न ले लें या अपनी कोई ऐसी सब्ज़ी ले लें जो आपको बहुत पसंद है, उसे कद्दूकस कर लें और उसे भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। यहाँ डालेंगे काली मिर्च पाउडर आधा चम्मच, आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, जो भी आप, आप इसके साथ काला नमक भी चाहे मिला सकते हैं। और देखिए यहाँ लिया है मैंने तीन से चार काजू को मैंने बारीक काट लिया है, चार से पाँच मैंने ऐसी किशमिश को भी बारीक बारीक काटा है, थोड़ा सा अदरक को मैंने काट लिया है बारीक बारीक टुकड़ों में। हरी मिर्च ली थी तीन, उन्हें भी मैंने बारीक बारीक कट लगाकर बारीक बारीक काटा है। और इसमें डालेंगे हरा धनिया कटा हुआ।
आप इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, एरोगनो हर्ब्स भी डाल सकते हैं और बस इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं इसे थोड़े हल्के मसाले वाला बना रही हूँ, तो बस इसे हल्के हल्के हाथ से मिक्स करेंगे, ज़्यादा हमें प्रेशर देकर इसे मिक्स नहीं करना है। बस ये मिक्स हो चुका है। अब आलू देख लेते हैं। यहाँ देखिए आलूओं को भी तकरीबन एक मिनट हो चुका है और आलू जो है हल्के से सॉफ्ट लग रहे हैं। पानी बहुत ज़्यादा अभी भी गर्म है, देखिए गले नहीं, हल्के से सॉफ्ट हुए हैं।
अब यहाँ देखिए हम पानी के अंदर से इसे निकाल लेंगे और आप पहले इसे हल्का सा ठंडा कर लें, उसके बाद इसे पानी इसके अंदर से निकालेंगे। तो यहाँ देखिए हल्का सा गर्म ही था, मैंने इसके अंदर से इस तरीके से एक रुमाल पर इसे बिछाकर इसकी एक पोटली सी बना लेंगे और हाथ से दबा दबा के हम इसका पानी निकाल देंगे। जितना भी पानी है वो सब निकल जाना चाहिए। पहले इसे ठंडा कर लें, उसके बाद ही इसमें से निकालें। हल्का सा गर्म था, मैंने दबा दबा कर मगर निकाल दिया था सारा पानी। जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा इस तरह से निकल जाएगा। आलू के जो कटलेट हैं वो बिल्कुल भी पानी अंदर से नहीं रहेगा और क्रिस्पी और क्रंची तभी बनेंगे। यहाँ देखिए कैसा लड्डू से ही बन चुका है, सारा पानी इसके अंदर से मैंने निकाल दिया है। जैसे हम पनीर के अंदर से निकाल देते ना, सेम इसी तरीके से हमें निकालना है। बस इसे अब हम पहले हल्का सा ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें बाकी के सामान ऐड करेंगे। यहाँ देखिए मैंने लिया है तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसे हम अच्छे से अब मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर। नमक हमने आलू के अंदर ऐड कर दिया है, इसलिए हम नमक नहीं ऐड करेंगे। अगर आप आप चख के देख लें आलू में कम लगे तो आप इसमें नमक ऐड कर सकते हैं। हल्के हल्के हाथ से जो कॉर्नफ्लावर है उसे मिक्स करें। आप इसमें एक चम्मच चावल का आटा भी डाल सकते हैं। चावल के आटे से थोड़ा सा और ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची बन जाएगा ये। बस देखिए मैंने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है हल्के हल्के हाथ से। अभी हमारी स्टफिंग भी रेडी है और आलू पे जो हमने कॉर्नफ्लावर लगाया है वो अच्छे से लग चुका है। अब हम जो इसकी कोटिंग है वो लेंगे, ऊपर से इस तरीके से हथेली पर बिछा लेंगे और जो स्टफिंग है आप अपने हिसाब से इसके अंदर भर सकते हैं। मैंने यहाँ टिक्की की शेप दी है, आप चाहे इसे गोल राउंड कर सकते हैं, गोल गोल बना सकते हैं रसगुल्ले की तरह, या आप इसे लंबे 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 शेप में भी इसे बना सकते हैं। अपने हिसाब से कोई भी शेप देकर भी बना सकते हैं आप इसे। मैंने इस तरीके से ये कटलेट वाली ही गोल शेप दी है। देखिए कितनी आसानी से ये बनकर तैयार हो चुका है। बस इन्हें हम इसी तरीके से बना लेंगे, करते हैं फ्राई। अब फ्राई करने के लिए यहाँ मुझे चाहिए ये आयरन का तवा। आयरन के तवे पे बहुत अच्छे से क्रिस्पी और क्रंची बनते हैं, तो इसलिए हम आयरन के तवे पे ही करेंगे। आप चाहे तो नॉन स्टिक वाले पे भी कर सकते हैं। बस यहाँ डाला है मैंने इसमें रिफाइंड ऑयल। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है तो इसमें डालेंगे कटलेट। अब इस, अब इसे हम हाई टू मीडियम फ्लेम पर ना धीरे धीरे इसी तरीके से पहले पकने देंगे, उसके बाद हम इसकी साइड चेंज करेंगे। अब यहाँ देखिए मैं इस तरीके से इसे दबा दबा कर मैंने अच्छे से सेका है। अब हम इसकी साइड चेंज करके देख लेंगे कि ये कितने कलर में आया है और कितना नीचे से क्रिस्पी और क्रंची बना है। तो देखिए हल्का सा इसमें कलर आ चुका है।
बस कलर हमें अच्छा सा चाहिए, जैसे टिक्की के ऊपर होता है ना गोल्डन कलर, वैसे ही हमें इसे अच्छे से सेक लेना है दबा दबा कर। और जब तक ये क्रंची से क्रिस्पी से आपको ना लगने लगे तब तक इसे सेक लें। अब यहाँ देखिए कितना अच्छा इनमें कलर आ चुका है टिक्की वाला। क्रिस्पी भी बहुत ज़्यादा बन चुके हैं, क्रंची भी। तो बस इस तरीके से हम इन्हें साइड लगा देंगे। इसी तेल में बाकी की जो टिक्कियाँ हैं हम उन्हें भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। यहाँ देखिए सारी टिक्कियाँ तैयार हो चुकी हैं। इस तरीके से आप बनाएं और इन्जॉय करें। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये कैसी लगी। पहले हम एक टिक्की को सर्व करके दिखाते हैं। आप इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं या आप ऐसी ही टिक्की चटनी के साथ खा सकते हैं। दही, हरी चटनी और इसमें हम इमली वाली चटनी और चाट मसाला से डालकर एंजॉय करेंगे। मेरी वीडियो आपको कैसी लगती है आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मेरी ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए इस वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को ज़रूर दबा लें। आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। और देखिए कितनी शानदार हमारी जो टिक्की है बनकर तैयार हुई है। आप इस तरीके से चाट बना के खाएं या ऐसे ही नॉर्मल आप हरी चटनी से, लाल चटनी से या चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। और ये कटलेट खाने में बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।